नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं वो वीडियो है Jaishankar did not go Saudi Arabia so Saudi foreign minister reached India. अच्छा जी, सना अमजद का वीडियो है, चलिए देखते हैं। आ, बात तो सही है, सऊदी अरबिया के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो आए हुए हैं और आ, दोनों देशों के बीच बहुत अच्छी मीटिंग्स हुई हैं, बहुत अच्छी बातचीत हुई है, डील्स हुई हैं, आगे कई सेक्टर्स में काम करने के लिए चीज़ें तय की गई हैं। तो कुल जमा सऊदी अरबिया से भारत के रिश्ते दिन प्रतिदिन हर गुजरते दिन के साथ मजबूत होते जा रहे हैं। तो आइए देखते हैं कि इस पर पाकिस्तान की जो जनता है वो क्या कह रही है।
इंडिया के foreign affair minister doctor Jaishankar Saudia नहीं गए तो सऊदिया के foreign affair minister Faisal bin Farhan जो है वो इंडिया पहुंच चुके हैं। इंडिया और सऊदिया अपनी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को बहुत ज़्यादा वैल्यू दे रहा है, उसमें बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हो रही है। जब से सऊदी अरेबिया के crown prince and prime minister Mohammed bin Salman Bharat का विजिट करके आए हैं, हम देख रहे हैं कि गुजरते वक्त के साथ साथ सऊदी अरेबिया इंडिया को बहुत ज़्यादा वैल्यू दे रहा है और पाकिस्तान को इग्नोर कर रहा है। इसी टॉपिक पे आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के अवाम से, तो आइए चलिए हमारे साथ।
हमें समझना चाहिए कि हमारे इस्लामिक जो ममालिक हैं वो हमसे बैकफुट पे क्यों जा रहे हैं और इंडिया के साथ आगे क्यों बढ़ रहे हैं। देखिए, एक सिंपल सी बात है कि आपको कब तक कोई कर्जा देता है। ये आम से अल्फाजों में समझाऊं कि आप किसी से पैसे लेते हैं, वो आपको कब तक देगा, आखिर आखिर कभी ना कभी वो आपसे तंग आ जाएगा। सेम यही सिचुएशन है पाकिस्तान की। देखिए, पाकिस्तान नो डाउट एक एटमी कुव्वत है, एटमी पावर है, लेकिन सऊदी अरेबिया और दूसरे ममालिक कह रहे हैं भाई ठीक है बस आप होंगे, बट अब आप ना थोड़ा सा ज़रा बैकफुट पे आ जाएं, पैसे तो आप हमसे ही लेते हैं भाई। ये चीज़ें आ गई हैं। देखें, आप सबसे पहले आप इन चीज़ों को देखें कि जब ए, इंडिया के फॉरेन मिनिस्टर ने हलफ उठाया था तो वो डायरेक्टली श्रीलंका गए।
श्रीलंका गए थे।
सारी दुनिया परेशान होगी कि भाई श्रीलंका के तो अपने हालात ही बिल्कुल बिगड़े हुए हैं। आपको पता है उस वक्त उन्होंने एक हुकूमत का तख्ता पलटा था और उसके बाद नई हुकूमत आई तो बिल्कुल एक पहले वज़ीर ख़ारजा थे वहाँ चले गए। उसके बाद वो वहीं से वापस यूएई आते हैं और वहाँ से वो वापस इंडिया जाते हैं। यानी कि इग्नोर बिल्कुल टोटली कतर, मिस्र, सऊदी अरेबिया, मालदीव, इनको बिल्कुल इग्नोर करके वो वापस चले जाते हैं। उसका स्ट्रेट फॉरवर्ड पैगाम क्या था उस वक्त? हुकूमत थी बाइडन की। बाइडन कभी भी नहीं चाह रहे थे कि सऊदी अरब के साथ इंडिया के ताल्लुकात बेहतर हो, क्योंकि इंडिया के ताल्लुकात ख़ुद भी नहीं बाइडन के साथ इस तरह के होने चाहिए थे जो आम तौर पे इंडिया के ताल्लुकात होते हैं। इसी चीज़ को देखते हुए वो कुछ अपने आप को उन्होंने बैकफुट पे रखा। जैसे ही अब ट्रंप आए वो खुले शेर बन गए।
अब वो सऊदी अरब भी जाएंगे। अभी आप देखें, उन्होंने शाह सलमान को कोई दावत नहीं दी कि आपके वज़ीर ख़ारजा इधर, वो बिल्कुल साइलेंट हो गए। अब खुद उनके फॉरेन मिनिस्टर वहाँ गए हैं उनको बताने के लिए, क्योंकि इन सारे मामलात के अंदर उनकी चौवन बिलियन डॉलर की ट्रेड चल रही है, साइलेंट तरीके से उनकी ट्रेड चल रही, रुकी नहीं है किसी भी चक्रों में। चौवन ट्रिलियन डॉलर की उनकी ट्रेड चल रही है, फिर भी बगैर किसी दौरे के, बगैर किसी मामलात के उनके ये मामला चल रहे हैं। अभी आप ये सोचें कि जब अब उनके फॉरेन मिनिस्टर सऊदी अरेबिया के खुद चल के गए हैं, अब मामलात किस तरफ जाएंगे।
किस तरफ जाएंगे?
चौवन ट्रिलियन डॉलर की ऑलरेडी उनकी ट्रेड चल रही है, उनके
भाई साहब मैं भी बिलियन मिलियन में कंफ्यूज हो जाता हूँ, लेकिन चौवन ट्रिलियन नहीं है, फिफ्टी फोर बिलियन है। ट्रिलियन तो भाई साहब आप समझ रहे हो ना, चौवन ट्रिलियन तो शायद अमेरिका की पता नहीं पूरी जीडीपी है कि नहीं है चौवन ट्रिलियन की।
ट्रेड चल रही है उनके साथ। अब आप सोचें किस लेवल की, नेक्स्ट लेवल के ऊपर उनकी ट्रेड जाने वाली है। और अब इंडिया क्या ऑफर करवा रहे हैं उनको। आप देखिए, कोई भी उनका अपना जो एक मिनिस्टर होता है, जो फॉरेन मिनिस्टर जाता है सऊदी अरेबिया के अंदर, एक उनका एक अपना जो सिफारत खाना होते हैं, वो इंडिया ज़्यादा कोशिश करता है कोई ना कोई मुसलमान ही वहाँ हो, क्योंकि मुसलमानों को डील करना अच्छा होता है एज ए मुस्लिम।
हाँ, अच्छा, हम तो ये बात करते हैं कि इंडिया जो है वो तो मुस्लिम उम्मा से या मुस्लिम ममालिक से खार रखता है, इस्लामोफोबिया की हम बात करते हैं, लेकिन यहाँ पे तो मामला कुछ और ही दिखाई दे रहे हैं। मतलब ओआईसी में जो रिस्पेक्ट पाकिस्तान को मिलनी चाहिए वो इंडिया को मिल रही है। ये कोई छोटी बात नहीं है कि इंडिया के फॉरेन अफेयर मिनिस्टर जो हैं वो सऊदी अरेबिया नहीं गए तो सऊदी अरेबिया के फॉरेन अफेयर मिनिस्टर जो हैं वो इंडिया चले गए हैं। पाकिस्तान को इग्नोर करके इंडिया को इस तरह से डील करना हमारे लिए तो बहुत इंसल्टिंग बात है।
देखिए, ये इंसल्टिंग ये बात होनी थी। कब तक आखिर मईशत आपकी डिरेल, जीडीपी आपकी गिरी, मईशत आपकी गिर गई, आपके सियासी मामलात नहीं ठीक, ये कब तक दूसरे ममालिक देखते हैं भाई? उनको आगे भी बढ़ना है, वो हमारे जैसे थोड़ी कि अब इसी चीज़ पे अटके रहें। देखें, पाकिस्तान सऊदी अरब अरेबिया को बेनिफिट क्या है पाकिस्तान से, सबसे पहले तो ये आप सुन लें। पैसा तो हम उनको कोई देते नहीं है, हम लेने वाले होते हैं।
बिल्कुल ऐसा ही है,
हर दफ़ा हम जाएंगे कशकोल लेके, हमने पैसा लेना ही है सऊदी अरब से, देने वाले हम नहीं हैं।
पैसा लेना है।
उनको जो सबसे मेन बेनिफिट था वो था कि उनको जब भी फ़ौज की ज़रूरत पड़ती थी किसी मामलात में, वो हम उनको प्रोवाइड करते थे, उनका दिफा करते थे। लेकिन अब इंडिया ने भाई स्ट्रेट फॉरवर्ड अंदर की बात बता रहा हूँ आपको, इंडिया ने ऑफर करवा दी है कि भाई हम आपको फ़ौज देने को तैयार हैं, जहां आपको डिफेंस चाहिए हमारी फ़ौज आपका वहां आकर आपका डिफेंस करेगी। ये सऊदी अरब बात इस बात से उनको एक अजीब ही एक कैफियत में डाल दिया कि भाई हम पाकिस्तान को पैसा देते हैं और हमें जस्ट बदले में फ़ौज मिलती है, अब हम तिजारत करेंगे, उनसे पैसा लेंगे भी देंगे भी, तो हम उनकी फ़ौज क्यों ना यूज़ कर लें।
हाँ, यानी पाकिस्तान को उन्होंने बिल्कुल तौर पर कट ऑफ कर दिया, यानी अब उन्हें पाकिस्तान की जरूरत रही ही नहीं,
और इस जैसे यूएई को अब पाकिस्तान की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है।
बिल्कुल नहीं रही है।
इंडियन के देखें वहाँ उन्होंने मंदिर बना दिया, सारा कुछ बनाते जा रहे हैं।
हाँ,
टोटली दुबई ऐसे लगता है जैसे कोई कोलकाता या नई दिल्ली या बेंगलुरु है, और टोटली वहाँ पर इंडियन अभी भी सिक्स पॉइंट टू मिलियन लोग रह रहे हैं सऊदी अरेबिया में।
ऐसा ही है।
हालांकि वहाँ पर इंडियंस का रहना बड़ा मुश्किल है, यानी कि वहाँ अब देखें, अब एक इस्लामिक स्टेट है, वहाँ पर भी हिंदू भी आना शुरू हो गए, वो रह रहे हैं, लेकिन मैं मुस्लिम की तादाद बता रहा हूँ, सिक्स पॉइंट टू बिलियन लोग वहाँ रह रहे हैं। इसी तरह अब पाकिस्तान
बिलियन नहीं मिलियन, 6.2 मिलियन।
कहीं ना कहीं अपना वकार, अपनी इज्जत खो रहा है। हमारी इज्जत ओनली वन इस तरह हो रही थी कि हम एक एटमिक कुव्वत है, हमारे पास वो ताकत है, सारे 57 ममालिक हमारी तरफ इस वजह से देखते थे कि भाई हमारा दिफा करेंगे, लेकिन अब वो ये सो, अब निकल गए इस सोच के बाद, क्योंकि अब पैनिक बटन आ गया भाई। अब वो सोच रहे हैं कि भाई हम मईशत को तगड़ी करेंगे, हम अपनी एटमी कुव्वत भी बना सकते हैं, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए पाकिस्तान के पास कुछ भी नहीं था, क्या था, एक डॉक्टर अब्दुल कदीर था, उन्होंने बना के दे दिया। ये पैसों की हमारे पास तो तब भी किल्लत थी, लेकिन अब सऊदी अरब ये सोच रहा है कि भाई एक
आप ज़रा अपनी और रिसर्च को पुख्ता करें सर। अब्दुल कदीर खान ने एटम बम नहीं बनाया, वो सिर्फ उन्होंने असेंबल किया है, उन्होंने सिर्फ असेंबल किया है। अब आप कहेंगे कि मैं ये कैसी बातें कर रहा हूँ, मैं आपको आपके ही देश के न्यूक्लियर फिजिसिस्ट, न्यूक्लियर साइंटिस्ट हैं परवेज हुदबॉय, उनकी बात सुनवाता हूं। चाइनीज ने ब्लूप्रिंट से लेके सारा सामान दिया। अब्दुल कदीर खान चूंकि न्यूक्लियर साइंटिस्ट थे तो उनको अंदाजा था कि चीजें कैसे ऐड होंगी, कैसे असेंबल होंगी। दैट्स इट. आपने बनाया नहीं, आपने असेंबल किया हुआ है और ये पूरी दुनिया जानती है। सुनिए।
बुलाया करते थे। फिर एक दिन उन्होंने मुझे बुलाकर कहा कि आप जिस जगह पे, जिस सोफे पर बैठे हैं, इधर कुछ अमेरिकन सेनेटर्स आए हुए थे और उन्होंने मुझे खूब रगड़ा दिया और कहा कि आ, हमें पता है कि आप बम बना रहे हैं, आप कहते हैं कि आप नहीं बना रहे, लेकिन हम जानते हैं कि आप बम बना रहे हैं। और सबूत के तौर पर उन्होंने एक कागज़ मेरी तरफ फेंका, सामने रखा और कहा कि ये वो बम के डिज़ाइंस हैं जो हमें पता है आपको चाइना ने दिए हैं।
तो कम से कम आप अपने अपनी कंट्री में, आप एक जर्नलिस्ट हैं, आप एक अपनी कंट्री में जो ऐसे सेंसिटिव मुद्दे हैं उन पर किस तरह की चीज़ें बात की जाती हैं, किस तरह की चीज़ें हैं, उनको ज़रा गौर फरमाइए। भारत तो अभी दूर है, अपने फैक्ट ज़रूर दुरुस्त करिए। तो अगर अगली बार से आप ये एटम बम वाला चूरन अगर किसी को दें तो अब्दुल कदीर खान ने नहीं बनाया, उनको टेक्नोलॉजी भी चीन ने दी, उनको ब्लूप्रिंट्स भी चीन ने दिए, उनको पार्ट्स भी चीन ने दिए, एवरीथिंग, सब कुछ चीनियों ने दिया उनको। और फिर अब्दुल कदीर खान ने उसको बेचना चालू किया बाहर, जिसके बाद परवेज मुशर्रफ ने इनको निकाला बाहर।
अरे मैं नहीं कहता, ये पाकिस्तान के लोग ही कहते हैं। मेरी बात पर तो आपको भरोसा ना हो शायद, बट आप पाकिस्तानी किताबों को पढ़िए जो उसके ऊपर लिखी गई हैं, अब्दुल कदीर खान को लेकर जो चीज़ें लिखी गई हैं, पढ़िए जाकर।
जिस जो मुल्क हमसे पैसे मांगता रहता है वो एटमी कुव्वत बन गया तो हम क्यों ना बने। अब मेन रीज़न इंडिया के साथ इत्तेहाद करने का ये है, अब इंडिया को वो कुछ लेंगे भी और कुछ देंगे भी।
और कुछ देंगे भी।
अब एटमी कुव्वत वहाँ से बनने जाएगी, वहाँ सऊदी अरब, ये मैं बात बता रहा हूँ, आने वाले सालों में ये देख लेना, सऊदी अरब भी एटमी कुव्वत बनने जा रहा है और इंडिया की मदद से, क्योंकि उनके पास अपने इस तरह के नहीं है।
अच्छा जी, इंडिया की मदद से।
जो अरबिक लोग हैं वो इस तरह का माइंड सेटल नहीं है, वो बिजनेसमैन है, बिजनेस करेंगे बस, रियाल कमाएंगे, उनको एक्सचेंज करके डॉलर में कन्वर्ट कर देंगे बस, इनसे ज़्यादा उनको कुछ नहीं आता, बस वो अपनी बिल्डिंग्स का काम कर सकते हैं, बाकी और उनका बस का रोग नहीं है। देखें कोई भी आप सऊदी अरब में मुझे एक चीज़ बता दें जो इंपोर्ट वो अपनी करके एक्सपोर्ट करते हैं, कोई चक्कर नहीं इस तरह का। इस तरह
तनवीर, ऑलरेडी हम देख रहे हैं कि रशिया के साथ इंडिया मिलके डिफेंस सेक्टर में कितना आगे निकल चुका है। इंडिया रशिया के साथ मिलके जो मिसाइल तैयार करता है, जो जंगी सामान तैयार करता है, उसकी डिमांड पूरी दुनिया में, इवन कि आपको याद होगा ब्रह्मोस मिसाइल जो कुछ साल पहले मियाँ चन्नू के मुकाम पर इंडिया से मिस फायर हो गया था, इंडिया और रशिया ने मिलकर वो बनाया था।
हाँ
और सऊदी अरेबिया वो भी इंडिया से ख़रीदने की डिमांड कर रहा था पिछले दिनों कि आप हमें ब्रह्मोस मिसाइल दें।
देखें सीधी स्ट्रेट फॉरवर्ड बात है, जो आपसे इससे टॉपिक से पहले बात की, मेरा इससे मुख्तलिफ है बिल्कुल लाए अमल। देखें ये चीज़ हमसे गोरे गेम कर रहे हैं, इन चीज़ों पे गोरे हमसे गेम कर रहे हैं। मैं अब पहले देखें आपके इंडिया की खुल के मैंने बात की, जहाँ उनकी तारीफ बनती थी मैंने तारीफ़ की, अब यहाँ पर इंडिया की तारीफ़ नहीं बनती। उसका रीज़न ये है, देखें गोरे अगर आपको एक मिसाइल देंगे ना जी रूस वाले, तो अमेरिका पाकिस्तान को मिसाल के तौर पे मैं बता रहा हूँ, अगर आप एग्जैक्ट पे आएंगे तो मैं ऐसे बताता हूँ कि अमेरिका अगर आपको देगा एफ सिक्सटीन मिसाल के तौर पर देगा तो हमें सेवेंटी का कह देंगे, वो रूस आपको एटी का कह देगा, फिर अमेरिका हमें नाइन्टी का, यानी कि वो पाकिस्तानियों और जो इंडियंस हैं उनकी नफ्स को जानते हैं कि एक से बढ़ के एक हथियार रखना है।
अच्छा,
इसकी चक्करों में पाकिस्तान का तो मैं एग्जैक्ट फिगर नहीं दे सकता, लेकिन मैं इंडिया का एग्जैक्ट फिगर दे देता हूँ। 1.4 ट्रिलियन डॉलर्स वो अपने ये असला ख़रीदने पे सिर्फ असले के ऊपर लगाते हैं, नो डिफेंस, यानी कि अभी इनके अफवाज के खर्चे बिल्कुल अलग हैं, सिर्फ इतना पैसा वो सिर्फ असला ख़रीदने में लगाते हैं और जो बिल्कुल ही मतलब किसी काम का नहीं है।
अच्छा,
मैं इंडियंस को ये पैगाम देना चाहता हूँ एज ए
आप हैं कौन सर जो आप ये तय करेंगे कि वो किसी काम के नहीं है? आप हैं कौन? आप डिफेंस एक्सपर्ट हैं, आप आर्मी में रह चुके हैं, एयरफोर्स में रह चुके हैं, डिफेंस मिनिस्ट्री में रह चुके हैं, आपको कैसे पता कि हमें नीड नहीं है? कम से कम ऐसे बयान मत दिया कीजिए। जर्नलिस्ट हैं, जर्नलिस्ट की तरह बातें किया कीजिए। कौन अपने डिफेंस को अपग्रेड नहीं करना चाहता सर? क्या पाकिस्तान नहीं करना चाहता डिफेंस को अपग्रेड?
और इसमें तारीफ नहीं बनती है। हम अपनी डिफेंस के लिए हथियार खरीद रहे हैं, हम अपने डिफेंस के लिए हथियार मैन्युफैक्चर कर रहे हैं। आपको नहीं खरीदना, आप मत खरीदो यार। जब मुझे दिख रहा है कि मेरी अपनी बाउंड्री का प्लास्टर झड़ रहा है तो मैं उस पर जाके दोबारा प्लास्टर नहीं कराऊंगा, उसको रिपेयर नहीं करूंगा। ईंट खिसक गई है, उसको दोबारा रिपेयर नहीं कराऊंगा मैं। हमारे हथियार आउटडेटेड होंगे धीरे धीरे, हर किसी के होते हैं, हर देश के होते हैं, उसको अपग्रेड करना पड़ता है। हमारा देश इतना बड़ा है, हमें चाइना से भी बॉर्डर अपने सेफ रखने हैं, हमें पाकिस्तान से भी बॉर्डर अपना सेफ रखना है, अपने हमें हमें अपना मैरीटाइम सेफ रखना है। उसके लिए बहुत बड़े बजट की और बहुत ज्यादा असलहों की जरूरत है। हमें 42 स्क्वाड्रन चाहिए एयरफोर्स की, अभी हमारे पास 31 है, 11 स्क्वाड्रन चाहिए। तो हम अगर इस पर पैसे खर्च करें तो बिलियन ऑफ डॉलर्स का खर्च होंगे, तो हम ना करें। मेरी भूख 4 रोटी की है, 2 रोटी खाकर मैं कब तक काम चलाऊंगा? मुझे जरूरत है 4 फाइटर जेट्स की, मैं एक फाइटर जेट रख के क्या करूंगा? और जब वो 4 में रख लूंगा और 4 कुछ आने वाले साल बाद वो पुराने पड़ जाएंगे, तो 4 मुझे और नए चाहिए। डिफेंस की स्ट्रेटेजी को समझना पड़ता है सर, ऐसे हवा हवाई बातें मत किया कीजिए कि किसी काम के नहीं है। आप हमें सलाह देंगे कि किसी काम के नहीं है। <laughs>
एज ए पाकिस्तानी होने के नाते देखें आखिर कब तक हम बेवकूफ़ बनेंगे इन गोरों के चक्करों में आके। हम इतना पैसा अपना डिफेंस में लगाएंगे, नो डाउट आपकी बहुत बड़ी मईशत है, आपका दिफा करने का पूरा हक है, लेकिन दिफा करने के चक्करों में जो हमें रूस और अमेरिका लूट रहा है, और अभी जापान की बारी आने वाली है, क्योंकि हम इन इनके असलों से थक जाएंगे भाई, क्योंकि कब तक हम रूस का असला यूज़ करेंगे, कब तक हम अमेरिका का यूज़ करेंगे असला, हम थक जाएंगे इनसे। अब जापान एंट्री मारने वाला है भाई,
अरे भाई साहब, तो हमें ज्ञान देने के बजाय अपने को ज्ञान दो ना यार, अपने घर में पहले लागू करवाओ। ये पाकिस्तानियों की सबसे बड़ी दिक्कत है यार, अपने यहां लागू नहीं करवाएंगे। ब्रिटेन में शरिया चाहिए, शरिया चाहिए, शरिया चाहिए, पर पाकिस्तान में शरिया नहीं लगवाई आपने। तो किस मुंह से आप जाके ब्रिटेन में शरिया मांगते हो? जर्मनी में शरिया चाहिए, शरिया चाहिए, पाकिस्तान में लगवाओ पहले। तो पहले पाकिस्तानी फौज को समझा लो यार, वो तो तुम्हारे अपने हैं, हमें काय को ज्ञान दे रहे हो? ये दो कौड़ी का ज्ञान अपने उसको दो, मुंह मत खुलवाओ मेरा।
वाला है भाई। जापान जब आएगा ना, आपको बड़ी अजीब सी दौड़ों में उसने लगा देना, आप पागल हो जाएंगे। आप एक एमओ साइन, साइन करके उठेंगे, वो आपको दूसरे दिन बाद एक और कॉल कर देंगे, और भाई आ जाए नरेंद्र मोदी साहब, हमारे पास उससे भी जदीद आ गया। नरेंद्र मोदी साहब वो खरीदने जाएंगे, शहबाज शरीफ को या कॉल मिसाल के तौर पे आ जाएगी, भाई हमारे पास ये आ गया। क्योंकि ऑलरेडी सारी दुनिया से, अमेरिका से, यूनाइटेड पावर से भी 25 साल आगे जापान चल रहा है, ये आप सबको पता है। वो हमारी दौड़ें लगाने वाला है। मैं हमेशा जो बात करता हूँ एग्जैक्ट फिगर के
भाई साहब, आपने जापान की डिफेंस स्टडीज की हैं? जापान की डिफेंस स्टडीज की हैं आपने? जापान में डिफेंस की इंडस्ट्री कितनी बड़ी है और जापान क्या बनाता है बताएंगे सर? जापान की कोई मिसाइल बता दीजिए, जापान का कोई फाइटर जेट बताइए जो अभी यूज हो रहा है। मित्सुबिशी शायद ट्रेनिंग के लिए यूज करते हैं, थोड़ा बहुत यूज कर रहे हैं और अगले पे काम कर रहे हैं। अमेरिकन हथियार जापान में भरे पड़े हैं, जापान की फौज वहां पर मौजूद है ट्रेनिंग देने के लिए, अमेरिकी मिसाइल्स वहां पर मौजूद हैं जापान में। कैसी बातें कर रहे हो सर? पत्रकारों के नाम पर आप धब्बा लगा रहे हो यार, और वो भी डिफेंस की बात करके। आपको जापान में डिफेंस फोर्सेस को बहुत ज्यादा रीड करने की जरूरत है। जापान ने वैसे कौन सी मिसाइल किस देश को बेची है? जापान ने कौन सा टैंक किस देश को बेचा है? जापान की कौन सी गन जो है वो बहुत दुनिया भर में मशहूर है? जापान का कौन सा एयर डिफेंस सिस्टम दुनिया भर में मशहूर है? क्यों आप अपना मजाक उड़वाते हो यार? आप क्यों उड़वाते हो मजाक? जापान से ज्यादा बड़ी डिफेंस इंडस्ट्री जो है ना वो साउथ कोरिया की है, पता है आपको? जाकर पढ़ना, हानवा डिफेंस बहुत बड़ी डिफेंस की कंपनी है, एंटी एयरक्राफ्ट गन्स बनाती है, एंटी एयर डिफेंस सिस्टम बनाती है, पढ़ो जाकर। साउथ अफ्रीका की डिफेंस इंडस्ट्री जापान की डिफेंस इंडस्ट्री से ज्यादा बड़ी है और उनके इक्विपमेंट्स जो हैं, उनके हथियार जो हैं वो साउथ कोरिया वाले दुनिया भर में बेचते भी हैं। साउथ कोरिया ने अभी एक फाइटर जेट का भी वो किया है, उसका प्रोटोटाइप तैयार हो गया है, वो बहुत जल्दी फिफ्थ जनरेशन उसमें जा रहा है।
फिगर के साथ करता हूँ। मैंने कभी भी ये हवाई बातें नहीं की कि जो लॉजिक ही ना जिस किसी चीज़ का हो। मैं चाहता हूँ कि जो भी आवाम से बात की जाए वो हक और सच पे बात हो। इसी तरह हमें अपने डिफेंस के पैसे पाकिस्तान को भी और इंडिया को भी, देखिए नो डाउट इंडिया बहुत तरक्की कर गया, लेकिन कभी भी इंडिया को ये भूलना नहीं चाहिए कि आपकी बहुत बड़ी आबादी है। आप अभी भी आपके वो एरियाज़ वो डेवलप नहीं हुए जैसे होना चाहिए, जैसे बेंगलुरु है, जैसे आपका पूना है, जैसे आपका मुंबई है, जैसे दिल्ली है, जैसे आपका चंडीगढ़ है। मतलब आप कई एरियो को आप इग्नोर नहीं कर पाएंगे, लेकिन आपने जीडीपी उस लेवल की कर दी है कि वो सारी बातें छुप गई हैं। क्योंकि आपकी वो जो हम-, हमारी एक मिसाल है ना कि पैसे वाले का तो ऐब छुप जाता है, गरीबों का ऐब वो ऐब ना वो बहुत बड़ा ऐब लगता है।
हाँ।
इसी तरह पाकिस्तान के जो ऐब हैं वो बड़े लगते हैं क्योंकि हमारी जीडीपी गिर गई, हमारी सियासत की स्टेबिलिटी जो है एक जो हमें रहना चाहिए, एक, आ, आ, हमें एक लेवल रहना
भाई साहब, बहुत ज्यादा स्टडीज की जरूरत है आपको, बहुत ज्यादा। आप बिल्कुल उस बरसाती मेंढक की तरह हैं जो आके टर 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 बोल देते हैं, गहराई में जा नहीं रहे। अमेरिका में गरीबी नहीं है, दुनिया की सबसे बड़ी इकॉनमी, सुपर पावर है, अमेरिका में गरीबी नहीं है। अमेरिका में वैसे एरियाज नहीं है जहां पर आपको गरीबी झलक आती है, वहां पर अंडर डेवलप्ड है, नहीं है, हैं। कोई भी देश, कोई भी सिस्टम हंड्रेड परसेंट परफेक्ट नहीं होता और ना हो सकता है, ना कोई इंसान हंड्रेड परसेंट परफेक्ट होता है। मैं फिर कहता हूं कि आपको बहुत ज्यादा स्टडीज करने की जरूरत है। आपको पता है कि आप आज पुणे का नाम जान रहे हो, आज से बीस साल पहले पुणे का नाम कौन जान रहा था? हैदराबाद का नाम आज जान रहे होगे, नोएडा का नाम आप आज जान रहे होगे। ये हमने सिटीज डेवलप की हैं पिछले दस साल पंद्रह साल में, हम काम कर रहे हैं ऑलरेडी। रातों रात इतना बड़ा देश हर शहर बदल नहीं जाएगा, हमारे गांव तक बदल चुके हैं। भारत का शायद ही ऐसा कोई गांव होगा जहां पर आपको कच्ची सड़क मिलेगी। मैं राजधानी दिल्ली से एक हजार किलोमीटर दूर रहता हूं, मेरा गांव जो है नदी किनारे मेरा गांव है, वहां पर सारी सारी सड़कें जो है वो पीसीसी की मिलेंगी, चौबीस घंटे बिजली रहती है, फाइव जी का मोबाइल मिलता है, इंटरनेट, ऐसी कोई चीज नहीं है जो मेरे गांव में उपलब्ध नहीं है। और आप कहते हैं कि आप अंडर डेवलप हो, अभी बदली नहीं है। साहब, आपको इंडिया के बारे में कुछ नहीं पता। इंडिया बहुत बदल गया है, बहुत डेवलप कर गया है, गांव गांव डेवलप कर गए हैं, गांव गांव।
लेवल रहना चाहिए वो नहीं है। इंडिया का तीसरी बार वज़ीर आज़म बन गया है, पंद्रह साल आप एक कंपैरिजन कर लें और पाकिस्तान के पंद्रह सालों में कितने वज़ीर आज़म बदले, इतने तो मेरा ख्याल है कि हम अपने ड्राइवर नहीं बदलते, इतने हम ऑफिस बॉय नहीं बदलते जितने हमने वज़ीर आज़म अपने बदल लिए हैं।
अच्छा, ये जो कल तस्वीर तनवीर एक वायरल हुई है अरब इस्लामिक समिट की, जिसमें पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ को पीछे खड़ा कर दिया गया, इस तस्वीर पर आप क्या राय रखना चाहेंगे? सोशल मीडिया पर तो बड़ा तनकीद का सामना करना पड़ा है, एज अ पाकिस्तानी आप इस पर क्या इजहार ख्याल करेंगे?
जी, एज ए पाकिस्तानी सबसे पहले तो मैं कहता हूँ शायद कि शहबाज शरीफ साहब कमरे में लेट आए हों, उस जगह के ऊपर लेट आए हों। मैं एक मिसाल के तौर पे जो लॉजिक से बात करता हूँ ताकि आवाम को भी समझ आए, शायद शहबाज शरीफ साहब थोड़ा लेट हो गए हों तो फिर तो कोई इंसल्ट नहीं है।
अच्छा, ठीक है,
अगर तो हम प्रॉपर, अगर हमारे पास पूरी वीडियो हम देखें तो फिर तो कोई इंसल्ट नहीं है, आए हैं खड़े हो जाएं।
ठीक है, खड़े हुए
लेकिन अगर शहबाज शरीफ साहब पहले आके मिल रहे हैं और सेंटर के अंदर खड़े हैं, फिर उनको उठा के अगर पीछे किया जा रहा है, ये बहुत बड़ा तमाशा है हमारे मुंह के ऊपर।
वो मैं वो- मैं वही बताना चाह, स्पीच करने के बाद वो पीछे चलेंगे, यहाँ बस नहीं होती।
उन्होंने स्पीच भी की है वहाँ पे।
इससे पहले आप दुबई में देख लें, जब हमारे अनवारुल काकड़ गए हैं, वो हमारे पीछे जाके एंड पे उन्होंने खड़ा कर दिया, उनको जानता ही नहीं है। इसी वजह से कहते हैं कि जो एक आपका मुल्क का लीडर होता है वो लीडर होना चाहिए। जैसे कि इमरान गया, किसी भी मुझे उसकी साढ़े तीन साल की आप उसका दौरे हुकूमत में बता दें, कहीं पर भी वो पीछे खड़ा हो, उसको खुद बुलाते हैं भाई आगे आओ, चाहे वो ट्रंप हो, चाहे वो उस वक्त का रूस रूस का सदर हो, चाहे वो मलेशिया के सदर हो, चाहे वो शाह सलमान अपने हाथों में हाथ रख कर उनको अपने अपने शाही महल में लेके जाते हैं, फिर वो आते हैं वापस। लेकिन वो क्या करते हैं, किस वजह से उनकी इज्जत है आज भी इमरान की, यही इज्जत है। वो काम बादशाहों की महफिल के अंदर उन्होंने मजदूरों की बात छेड़ दी। अजीब करते हैं वो भी मुर्शिद कि एक बादशाहों की महफिल में आपने मजदूरों की बात छेड़ दी। यही तो बातें नहीं हमें अच्छी लगी कि आपको मैं एक और बात बताता हूँ, इसके साथ ऐड करता जाऊँ, किसी भी।
आपको प्रोटोकॉल समझने की भी ज़रूरत है, आपको डिप्लोमेटिक प्रोटोकॉल को पढ़ना चाहिए और उनके मैसेजेस होते हैं। अगर इमरान खान को आगे की लाइन में खड़ा किया गया ना, पता है क्यों किया गया? इसलिए नहीं कि बड़ा हैंडसम है, बड़ा तगड़ा है, नहीं, क्योंकि वो इलेक्ट होकर आया था, वो चुनाव जीत कर आया था, डेमोक्रेटिक तरीके से आया था। शहबाज शरीफ को लास्ट लाइन में क्यों दिया गया? शहबाज शरीफ को पूरी दुनिया जानती है, डेमोक्रेटिक तरीके से नहीं आए। तो वहां पर वैल्यू दी जाती है, ये नहीं कि लीडर कौन है, वैल्यू दी जाती है कि आप चुनकर कैसे बने हो लीडर। तो इमरान खान इसलिए आगे नहीं थे कि हैंडसम है और पठान बच्चा है और बड़ा जबर आदमी, नहीं। अगर इमरान खान भी होते ना, जो उन्होंने सेलेक्ट करके लाया गया होता शहबाज शरीफ की तरह, तो वो भी पिछले चौथी लाइन में खड़े होते। ये इंडिकेशंस होती हैं, ये मैसेजेस होते हैं, मैसेजिंग होती है दुनिया को मैसेज देने की कि आपकी वैल्यू कितनी है। और आपकी वैल्यू तब होगी जब आप अपनी आवाम की बात सुनेंगे, आप आपकी आवाम आपको पसंद करती है। शहबाज शरीफ को क्या आपकी आवाम पसंद करती है? तो ये diplomatic norms, analysis, body posturing, इन सब के बारे में अभी आपको बहुत ज़्यादा कुछ पढ़ना है, समझना है। अभी आप सिर्फ सतही बातें समझ रहे हैं, आप एनालिस्ट बनने की कोशिश कर रहे हैं, बट आप बहुत सतही बातें कर रहे हैं। अभी डीपली थिंक कीजिए, इस पर स्टडी कीजिए। हर बात की, हर चीज का ना एक मतलब होता है। इमरान खान को रशिया ने नहीं बुलाया था, इमरान खान खुद गए थे रशिया। नहीं पता आपको, पढ़िए जाकर। तो आप लोग ऐसी चीजों को शो ऑफ करने लगते हैं कि इमरान खान था, देखो कैसे उसको बुलाया। नहीं बुलाया भाई, रशिया वालों ने नहीं बुलाया।
आप लोग को आइडिया नहीं होता, आप लोग कुछ का कुछ बोल देते हो, कुछ का कुछ कर देते हो। भाई साहब बहुत नीड है आपको स्टडी की ना, बहुत नीड। मुझे लगता है कि आप अभी इंटरव्यू देना छोड़िए, पहले जाकर स्टडी कीजिए और फिर पढ़ लिख कर आइए, फिर आप ऑथेंटिक बातें करिए, फैक्चुअली बातें करिए। और रही बात, देखिए आप लोग एक चीज भूल जा रहे हैं, मैं इसका स्क्रीनशॉट लगाता हूं। सऊदी अरब में 60 से ज्यादा पाकिस्तानियों को लटका दिया गया। क्यों? आप लोग सिर्फ इस लिहाज से बात करते हैं, आप उस लिहाज से बात नहीं करते कि पाकिस्तानी जाकर कर क्या रहे हैं वहां पे, क्राइम करते हैं वहां पर। आपने क्राइम की बात की नहीं की, जो फैक्ट है। एक और फैक्ट बताता हूं, पूरी दुनिया में जितने पाकिस्तानी जेल में बंद है अलग अलग देशों में, उसमें सबसे ज्यादा सऊदी अरबिया में बंद है। सेकंड नंबर पे शायद यूएई आता है। देखिए, countries with highest numbers of Pakistani prisoners, जरा देखिए नंबर वन पे कौन सा है? सऊदी अरबिया, 12,156 पाकिस्तानी सऊदी अरबिया की जेलों में बंद हैं। यूएई 5,292, तीसरे नंबर पर है ग्रीस, यूरोप है ये, 811 पाकिस्तानी जेलों में बंद हैं। चौथे पर है भारत, 706 पाकिस्तानी जेलों में बंद है भारत की जेलों में। बहरीन में 450, इराक में 519, चाइना में 400 पाकिस्तानी जेल में बंद हैं। कतर में 338 पाकिस्तानी जेल में बंद हैं। यूके में 330, इटली में 330, ओमान में 309, टर्की में 308। अब जरा गौर कीजिए, यह है 2, 4, 6, 8, 10, 12, ये टॉप 12 कंट्रीज हैं जहां पर पाकिस्तानी जेलों में बंद हैं। इनमें से देखिए टॉप मोस्ट कितने मुसलमान कंट्री हैं। सऊदी अरबिया 1, यूएई 2, बहरीन 3, इराक 4, कतर 5, ओमान 6, टर्की 7। टॉप 12 कंट्रीज में 7 इस्लामिक कंट्रीज हैं जहां पाकिस्तानी सबसे ज्यादा बंद हैं। अब इस डेटा को देखने के बाद मुझे अफसोस होता है कि जब आप एज ए एनालिस्ट आते हैं तो आप इस पर बात क्यों नहीं करते कि पाकिस्तानी क्राइम कर रहे हैं, मुस्लिम देश भी तंग आ रहे हैं इन जैसे मुसलमानों से कि एक मुसलमान होकर मुस्लिम देश में आके भी वो क्राइम करने से पीछे नहीं हटता, लड़कियों को छेड़ते हैं। टर्की, ये स्क्रीनशॉट लगा रहा हूं, सैकड़ों पाकिस्तानी डिपोर्ट किए जा चुके हैं, गिरफ्तार किए जा चुके हैं टर्की से, लड़कियां छेड़ते हैं वहां पर जाकर, गेट आउट पाकिस्तानी चल रहा है। आप इसकी बात क्यों नहीं करते कि पाकिस्तानीज का जो बिहेवियर है, पाकिस्तानीज का जो मेंटेलिटी है, जो उनकी उनका माइंडसेट है, इसकी वजह से भी सारे लोग तंग आ रहे हैं। जो नॉन मुस्लिम कंट्रीज है वो तो तंग ही आ रही हैं, मुसलमान कंट्रीज भी तंग आ रही हैं, क्योंकि ये वहां भी नहीं जाके सुधरते। लेकिन आप लोग इस पर कभी, आपने पूरी बात में ये बात कही, क्राइम रेट ये बढ़ाते हैं, ये क्रिमिनल्स हैं, नहीं कही। तो अगर आप एजेंडे के तहत बात करेंगे तो फिर हम लोग बैठे हैं फैक्ट लेकर काउंटर करने के लिए। हक और सच की बात करनी है तो फिर आपको ये ये सबसे बड़ा मुद्दा है पाकिस्तानियों का माइंडसेट, उनकी मेंटेलिटी। अभी ग्रीस से खबर आई, फिर एक महिला का वहां पर रेप कर दिया पाकिस्तानी, ग्रीस से।
कुछ दिनों पहले आठ पाकिस्तानी वहां ग्रीस में पकड़े गए थे टेरर प्लॉटिंग करते हुए। आप लोग इस पर चर्चा क्यों नहीं करते? आप लोग इसकी बातें क्यों नहीं करते? क्यों शर्मिंदा होना पड़ेगा इस पर, इसलिए आप इस पर बातें नहीं करते। और भारत को आप लोग नसीहत देना शुरू कर देते हो, भारत तो जी पैसे बहुत लगा रहा है। हमारे पास हैं पैसे, लगाने दो भाई, तुम्हें क्या मतलब है उससे? पैसे मेरे हैं, मुझे जहां मन करेगा वहां खर्च करूंगा। तुमसे कमजोर एजुकेशन तो नहीं है मेरा, मैं वहां भी खर्च करता हूं। तुमसे कमजोर स्पेस एजेंसी तो नहीं है मेरी, मैं वहां भी खर्च करता हूं। तुमसे कमजोर रेलवे सिस्टम तो नहीं है मेरा, तुमसे ज्यादा बेहतर है, तुमसे ज्यादा बेहतर इंटरनेट सर्विस है हमारी, इंफ्रास्ट्रक्चर तुमसे बेहतर है। तो ये सब बातें मत किया करो दोस्तों। आप क्या कहते हो? जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद। तो अगर आप चाहते हैं मुझसे बात करना, मुझसे कोई सवाल पूछना, तो Fancall पर आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं। Fancall में ये सुविधा है कि आप अपने हिसाब से वहां पर जाकर टाइम स्लॉट बुक कर सकते हैं कि आपको फलाने दिन मुझसे बात करनी है, फलाने टाइम पे मुझसे बात करनी है। लेकिन ये भी बता दूं कि ये पेड सर्विस है।